वेलकम दोस्तों, आज हम लोग टॉपिक पर बात करेंगे कि कैसे अगले दो महिनों में आप ऐसी पढ़ाही करें जिससे आपके 95% से उपर आजाएं बोर्ड एक्जामस में जब बोर्ड एक्जामस आते हैं तो उसमें थोड़ी टेंशन आही जाती है, it's normal, इसमें कोई घबराने की बात नहीं तो हम लोग बात ये करेंगे कि हमें प्लान क्या करना है, करना क्या है और कैसे करना है तो मेरी अपील है कि आप पूरे वीडियो को अन तक देखते रहे हैं और आपको certain ऐसे टिप मिलेंगे जो आपके लिए बहुत fruitful होगे तो शुरुआत हम लोग करते हैं कि जो time हमारे पास है, दो महीने का मानते हैं हम अपने पास time तो उसका एक time table हमको बनाना पड़ेगा, अच्छा जो time table बनाना है न, उस time table में मोटी मोटी चीज दिमाग में रखिए और प्लान करिए according to you, ऐसाना हो कि वो बहुत ही highly analytical हो जाए, कई लोग बहुत suggest करते हैं कि point one, point two, इतने घंटे, ऐसे घंटे, वैसे घंटे, तो घंटे तो आप लगाएंगे, लेकिन बहुत दिमाग लगाने के लिए highly analytical बनाने की ज़रोत नहीं हैं, ये ध्यान लखे कि time table में जो morning का time होता है, जब भी आप अगर early risers हैं, 5 बज़े उठते हैं, 6 बज़े उठते हैं या exam time में late night study कर रहे हैं, सुबह 9 बज़े उठते हैं, तो जब भी early जो time है, आपका वो लगना चाहिए, उन subjects को जहाँ पर याद करना है आपको, याद करने वाले subject, हम science subjects की बात करने तो chemistry, biology, इन subjects को आप pick up करें, जहाँ पर ज़ादा याद करने की बाते होती हैं, तो आप याद करने का काम सुवेगा रखें, उसके बाद थोड़ा सा rest कर लें, और दिन में या रात में physics and mathematics पढ़ें, जहाँ आपका दिमाग काफी process में आता है, practice चाहिए होती है ज़ादा, तो इस तरीके से time table आप बना सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा, बहुत analytical करने की ज़र पर ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रुत नहीं होनी चाहिए, और time table ऐसा होना चाहिए कि आपकर जो course है, वो ऐसा finish हो जाए, एक मेने सबा महिने में आप कर ले जाएं, उसके बाद आपको revision का मौका मिले, क्योंकि अगर आप revise नहीं कर पाए, सारी चीज picture तो अच्छी लेकिन end अगर गरबड़ हो गया, तो picture flop होने वाली है, क्योंकि पढ़े सब हैं, match अच्छा खिला, football का लेकिन गोली नहीं कर पाए, जब गोल नहीं कर पाए, तो result तो फिर हमारे हक में नहीं आएगा, तो revision का time जलूर अपने हाथ में रहना चाहिए, तो ऐसा आप करें, नहीं से ऐसी सूच ही ना रखें, कि ये नहीं हो सकता, ये हो सकता, ये हो गया है, उसको imagine करें आप, और एक बात मैं आपको बताओं, कि जो students थोड़े से घबरा रहे हैं, या जो आपके साथ हैं, कहते हैं, बड़ा मुश्किल है, थोड़ा सा उनको समझाएं, वरना अपने आप में रहें, उनके साथ ज़्यादा न रहें, कोकि जो atmosphere रहता है, उसका 45% हमारे दिमाग के उपर असर रहता है, अगर आप चार बार आपके दोस्ती बोलेंगे, बड़ा मुश्किल है, बड़ा मुश्किल है, हार टॉपिक है, नहीं हो पाएगा, तो आप 45% उससे impact खा स सकते हैं, तो आप उनकी मदद करें, आप उनको बोलें हो सकता है, हो सकता है, फिर भी भी भोलें नहीं हो सकता है, तो आप कहेंए ठीक है, थोड़ा सा मुझे अपकरना है अपना काम, तो अपना पूरा विश्वास रखें, you can do it, you will do it, पका है ये, आप करिग लेंगे, यहां निकी के टाइम टेबल के समय कि टाइम टेबल इतना हाड नहीं होना चाहिए कि आप शुरुवात महीं ठक जाएं दिखे कभी-कभी हम लोग अपनी बॉड़ी को शेप मिलाने के लिए अच्छी फिट करने के लिए जिम जॉइन करते हैं और शुरुवाती एक-दो दिन यहां और कल फिर इससे अच्छा बढ़ियां करेंगे ना कि यह कि जूज जाएं शुरुवाती दो-तीन-चार दिनों में और उसके बाद आप यह डिसाइड करें कि बस का नहीं लगता तो बिलकुल आप एकदम बं की तरह नहीं गिरें आप बं की तरह नहीं कोशिस करते र हैं प्रोग्रसिव वे में आज इतना तो कल उससे दो कदम आगे उससे दो कदम आगे और कर लेंगे आप अगली बात हम लोग करते हैं कि आखिर करना क्या होगा बढ़ा सिंप्ल रूल कोई परशानी नहीं लेनी आपको आप NCRT पकड़िए साब NCRT में दी गई ठोरी तो आप पढ़ी रहोंगे साल बर उसको भी पढ़िए इच्छे से और उस भी जितने भी सवाल हैं सवाल का मतलब example से भी है वो examples उसके अंदर जो exercises दी आई ही हैं मिशलीने sizes दी हुई जितने सवाल printed है NCRT में सारे कर लीजे आप सर और करिए और revision भी करिए इसका important जहां जाँ फस रहें जिस सवालों में मा लीजे 50 सवाल हैं आज अगर आप 50 करने जा रहे हैं तो revision में 50 करने की ज़रूरत नहीं है पचास में जिन जिन में अटक रहे हैं उसको pencil से ले लिजे आप बाजार में कई publisher के आते हैं बड़ी अराम से आप ले सकते हैं मिल जाएंगे आपको और उन publisher के 10 paper आप सॉल कड़ डालिए जिब revision इदर कर लीजे तो उसको सॉल कड़ डालिए तेकि अब मोटे दोर में मानें कि एक sample paper में 30 question होते हैं और 10 last year के paper लगाए तो 300 question और लगाया आपने बड़ अराम से और जब यह हो जाया है तो उसके बाद आप लीजे sample papers है ना जो designed होते हैं एक धाई गंटे तीन गंटे में तीन गंटे का paper है आप अपने ली टार्गे डाई गंटे का रखिए क्यामें डाई गंटे में करके निकालना ही है और उनको कि कोई परशान होने की ज़रूत नहीं आपको बिलकुल NCRT पकड़ के चलिए सारे questions NCRT के लगाईए पिछले 10 साल की paper लगाईए और sample paper 10 paper लगाईए different different आते बड़े मज़े से अच्छा बात यह हो गई कि यह हमें करना है बड़ा छुटी से बात हमने बताई कि ऐसे करना है अब यह जो आप NCRT के सवाल लगाएंगे, theory पढ़ेंगे, sample paper लगाएंगे, इनको करेंगे कैसे साब, क्या technique इसमें follow करें जिससे आपका result बहुत कमाल का हो, तो देखिए उसमें आपको करना क्या है कि जो numericals है न, कभी कोई short numericals मी रहते solutions रहते हैं, उनको read out नहीं करना है, और कागा जो pen लेके करना हैं, कई बच्चे उसको read कर लेते हैं solutions, तो read करने से आपको नहीं आएगा, mathematics अगर आप read out कर रहे हैं solutions, तो you are fooling yourself, don't fool yourself, आपको कोई बुद्धू बनाएं, तो आपको बुरा लगता है, और आप खुद को बुद्धू बनाएं, तो कितना बुरा लगना चाहिए, तो यह बिलकुल नहीं होना चाहिए, और derivations का examination में बहुत आते हैं, बॉर्ड में आते हैं काफी, तो उन derivations को भी read out नहीं करना है, कि यह derivation दिया हुआ energy का proof करना है, कैपिसेटर का या किसी भी 10th class का 12th class का, उसको pen paper लेके derive करना है, अगर आप derivation का practice दूसरी बात जो theory पढ़ेंगे, तो numerical का aspect हो गया, derivation का aspect हो गया, बाताती theory की, तो theory की जब पढ़ाई करें, तो correlate, imagine करके करें, ऐसा नहीं कि पढ़े चले जा रहे हैं, जब आप पढ़े चले जा रहे हैं, तो गोटना पढ़ जाएगा आपको, आप क्या करें, imagination में जाएं क और science subjects में, कई subjects में बहुत formula होते हैं, जैसे mathematics से, physics से, और कईयों में थोड़े कम होते हैं, लेकिन होते हैं हर जगा हैं, या key points होते हैं, तो आप एक diary लीजिए, subject wise अलग-अलग, physics के अलग diary छोटी बज़ आईए, maths के अलग बनाईए, bio का key points के अलग बनाईए, chemistry के important equations का अल नमबर वन, उसके formula लिखिए, और उसमें जो symbols use किये गए हैं, उन symbol के बारे में भी लिखिए, कि symbol क्या कहते हैं, और ये समझने की कोशिस कीजिए, कि formula लगेगा कहां, तो देखें, ये reverse technique है, इसमें क्या होगा, कि जब formula के पास जाएंगे, आप formula से fit होने की कोशिस करेंगे तो होने की अवला है, ये formula से आपकी theory prepare होने लगेगी, ये आखिरी formula लगता कहां है, क्या निकालता है, कैसे निकालता है, तो आपकी theory भी तैयार होती है, और विश्वास कीजिए, पक्का बता रहा हूँ, विश्वास कीजिए, अगर आपके सारे formula first class हैं आपके साथ, हिंद मिल जाएगा आपके marks में, तो इन formula से आप क्या कर सकते हैं, आप revision भी कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा इन formula को पढ़के छोड़ना नहीं है, क्या करना है, इनको diary में लिखना है, साफ सुत्रे अच्छरों में, जिससे आप दुबारा read out कर सकें अपनी handwriting में, और उसके symbols का भी मतलब रखना है, आप इन सारी tips का follow करें, और पका आपके 95% आएंगे, I am waiting for you कि आपके 95% deserve में दिखें, और अपना जो arvind academy channel है, इसमें बहुत सारे lectures, interesting तरीके से math of physics के, especially 11-12 की मैंने डाले हैं, कोई भी दिक्कत हो, आप उनको concert कीजिए, पुरी उमीद है कि आपको के 95% time, wish you all the best, happy examination, thank you.